सब्क्राइब कीजिए मेरे गुल कीचन चैनल को साथ दिये गए बेल बटन को क्लिक कीजिए वीडियो देखने के लिए सबसे पहले असलाम अलेकूँ आज हम बना रहे हैं बहुत ही मज़ेकी और बहुत एजी गुड पीनेट चिक की जो two चीज़ों से तयार हो जाएगी गुड और पीनेट से और बहुत मज़ेकी बनेगी बच्चों की और बढ़ों की सब्गी सोबी की chemical बहुत बसंदीदा चीज होती है इसके लिए हमने क्या लिया है covenant दोल необходимо बढ़े करें अब हमने पानी लेना है जितना हमें चाहिए होगा हमने सबसे पहले क्या करना है सबसे पहले हमने क्या करना है इसमें गूर ढाल देना है और थोड़ा सा हमने इसमें पानी एड़ करना है जादा कप इतना हम देखें कि अगर जादा गाड़ा लगेगा तो हम थोड़ा सा पानी इसमें और एड़ करेंगे अब हमने इसको इतनी देर पकाना है कि एक उड़ सारा पानी में मेल्ट हो जाए अच्छा सा और ये बिल्कुल एक गाड़ा सा बैटर बन जाए ये देखे हमने इतनी देर पका लिया है चे साथ मिनट हो गए है पकाते वे मुझे ये इसी तरह से इसी तरह से बनाना है एक बिल्कुल गूर्जो है वो मेल्ट हो गया है और ये चाशनी इसकी गाड़ी बहुत जाए अच्छी कशे घाड़ी होनी शुरू हो गए है अब हमने इसको इतना और कहला क करना है कि ये जमने के काबल हो जाए है एक थाली लेनी इस्टील की या सिल्वर की लिया आप इसको हमने ग्रीज कर लिया है गी से अब हम इसको चैक करेंगे थोड़ा सा पानी लेंगे उसमें हम इसको इसका ड्रॉप डाल कर देखेंगे और अगर तो यह सिमठ जाएगा तो यह हमारे चैक के लिए चिक्की लिए ज़गर गजग के लिए पानी मे लाल देखें इसमे पानी जम गया इसमे बिलकुल फैला नहीं यह इनिया गोड़ा में सिमठ गया है जब आपको बहसूस हो कि आपकी ताकत इसमें लगनी शुरू हो गई है तो वस ये इकमेंस के लिए जबने के लिए अब तयार है इसको छोड़ना बिल्कुल नहीं है चलाती रहने ये देखें विल्कुल हमारा जोए ये अब तयार है आम इसमे इसको था सारा आ잇स यह बिल्कुल हमारा जो है यह चिक्की गुड़ और पीनट की और यह इसको वजग भी कहते हैं तयार हो गई है अब इसको जमने के लिए किसी ठंडी जगा पर रख देंगे यह देखें हमारी पीनट गूर्च की जो आ बिल्कूल आच्छे से तयार हो गई है बहुत ही प्यारी बहुत अबसुरत हराम से यह जम गई है इसके अंदर इसको निकालने का यह तरीका है कि व्यक्त था आप जैए कि तो आप इसको आइस्ता इस तरह से करें जब यह थोड़ा साथ डिला हो जाएगा तो फिर आप इसको छूरी से इस तरह से एक एक निकाल निकाल के और लगते जाएं अच्छी से बन गई है यह आप यह जरूर बनाएं बचों की तो यह फेवरेट होती है और बड़े भी कोई कम पसंद नहीं करते हैं इसको बहुत पसंद करते हैं सर्दियों के वासम में तो यह बहुत ही माज़दार लगती है यह देखें यह देखें आप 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 बना कर रख लिए यह आप अच्छे से जार में और जब दिल चाहा निकाला बच्चों को दिया आप भी काया जॉए करें बहुत मज़े की हमारी पीनेट गोड़ चिक्की पनी है आप जरूर ट्राय करें बहुत ही इजी बहुत ही मज़े की रैसिपी है यह और बहुत मज़ बच्चों को बना कर दें खुद भी इपने लिए बनाए और मुझे फीड़ बैक जरूर दीजिए इंशाला नई रैसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी अलाफिस